नमस्कार दोस्तों आज देश के उच्तम न्यायले ने भारती राष्ट्रिये कॉंग्रेस शिवसेना और राष्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी की संयुक्त याचिका पर दोनों पक्षों की बहस सुनी भारती राष्ट्रिये कॉंग्रेस शिवसेना और न्सीपी की और से सपश्ट और से हमने भिर दोराया के महाराष्ट्र में प्रजा तंत्र की हत्या हुई है और जना देश को धूमिल कर समिधान को पाउं तले रोन दिया गया है और एक नाजायज भारतिये जनता पार्टी और अजीत पवार जी की अल्पमत वाली सांजी सरकार वहां बनाई गई है इसलिए अनुरोद किया गया उच्टम न्यायले को हमारे पक्ष की और से के एक फ्लोर टेस्ट यानि जनमत को साबित करने के लिए विधायकों की संख्या का टेस्ट पौरी तोर से ओर्डर किया जाए ताकि ये साबित हो जाए के बहुमत महाराश्टर के विकास के गठबंदन कॉंग्रेस न्सीपी और शिवसेना के गठबंदन के पास है सुप्रीम कोट को हमने 154 विधायकों के शपत पत्र भी दिखाए जो ये साफ साबित करता है के एन्सीपी कॉंग्रेस और शिवसेना के पास संपूरन बहुमत है क्योंकि वो आंकड़ा 145 का है और 154 विधायक साथ है जैसे ही बाकी विधायक भाजप्पा की जेल से छुट जाएंगे तो ये संख्या और बढ़ने वाली है आदर्णी उच्तम न्यायलने ने दोनों पक्षियों के बहस को सुनकर मामला अरक्षित किया है और ये निर्णे कल साड़े दस पजे वो सुनाएंगे ऐसा उन्होंने आदेश दिया है कॉंग्रेस पार्टी, शिवसेना और न्सिपी हमारे गठबंदन को ये विश्वास है कि माहराश्ट्रा में जनमत की जीत होगी भाजप्पा और अजीत पवार के समेत वो सारी ताक्तें जिनोंने प्रजातंत्र को पाउं तले रोंदा है जनमत का अपहरन किया है, चीरहरन किया है समिधानिक संस्ताओं की गरिमा को धूमिल किया है उनको फ्लोर टेस्ट के अंदर करारा जबाब मिलेगा जब देविंदर पंडवीश जी और अजीत पवार जी को महराश्टर के चुने हुए विधायक अल्पमत में होने के कारण बहार का रास्ता दिखाएंगे और कल के निर्णे के बाद वो प्रिक्रिया शुरू हो जाएगी ऐसा हमें विश्वास है क्योंकि समीदान और सक्टे की जीत ही आखिर में होगी मैं अब अनुरोद करूंगा इससे पहले कि मैं इंग्लिश में कहूं आदर्निये और सवाल भी हम लेंगे आपके आदर्निये प्रित्वी राज चवान साहब जो पूरा मुक्यमंत्री है महराश्टर के के वो अपना पक्ष आपके समक्ष रखेंगे और शिरी मुकुल वास्टनी जी वी विल जस्ट वेट पूर एफ्यू सेकंद साथियों इस मकर्दमे का सवाल बहुत सीधा और आसान है आज महराश्ट में एक नाजाएस सरकार और नाजाएस मुक्यमंद्री बैठे हुए हैं यह साफ है जैसे की सुरीजेवाला जी ने कहा कि मेरे पास मेरे हाथ में तीनों दलों के शिवसेना राष्टवादी कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के 154 विधायों को के अलग-अलग एफिडिविट है साइन एफिडिविट है कि हम एक साजा सरकार बनाना चाहते हैं शिवसेना के उद्दव ठाकरेजी के नित्रितु में एक और साफ बात है कि कुछ विधायकों ने इन्सीपी के कुछ विधायकों ने दोनों जगा साइन की हैं पहले जो सिग्निचर है वो गलती से उनकी अनुप्रति के बिना दिये गये हैं और अब उन्होंने हमें अपने खुद के इंडिविजूल एफिडिविट्स दिये हैं एक इस तरह की परस्थिते पैदा हुई है कि असलियत जानने के लिए फ्लोर टेस्ट के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है दोनों दलों ने फ्लोर टेस्ट स्वीकार किया है सवाल सिर्फ यह है कि हम चाहते हैं कि फ्लोर टेस्ट 24 घंटे के अंदर हो जैसे कि करनाटक में और उत्तरखन में दिया गया था और जो प्रोसिजर करनाटक और उत्तरखन में अपनाया गया था वही प्रोसिजर इस केस में भी अपनाया जाए अब विपक्ष की और से दलील रखी गए कि उनको और समय चीए हमारी गुजारिश अदर्णिया सर्वोच्य नियायले से हैं जल्दी से जल्दी फ्लोर टेस्ट कराएं क्योंकि यह सुप्रीम कोड का ही फैसला है कि भूमत का फैसला सिर्फ विदान सभा के सभागरा में ही हो सकता है हमें उम्मिद है कि कल जब सर्वोच्य नियायले अपना का फैसला सुनाएगी दोनों पक्षों की दलील सुनी जाएगी और अधिक समय दे देते वे कल के कल चुबीस घंटे के अंदर सदेश्यों की शापत और उसका तुरंत बाद सीधे जद्मत का फैसला फ्लोर पे किया जाएगा अगर चुबीस घंटे रुकेंगे इस वान से हम सुरेंगे कौन सा फैसला है